दिल्ली में। तो हम झूठा मॉडल जिस तरह से माननीय प्रधानमंत्री गुजरात का झूठा मॉडल ला करके देश को बर्बाद कर रहे हैं, आज हिंदू, मुसलमान, मस्जिद, मंदिर का खेल जो कर रहे हैं, वो चीज़ हम नहीं लाएँगे। हमने दिल्ली में जो विकास का काम किया है, जो दिल्ली में दिल्ली मॉडल बनाया है, उस मॉडल को हम हर राज्य में लेकर के जाएँगे। बोलती हूँ, क्यों नहीं किसी भी एक सांसद विधायक का लड़का सीमा पे जाने के लिए तैयार है? क्यों नहीं है? आम जनता जो बेरोजगार है, जो गरीब है, जो किसान है, वो दिन रात दौड़ती है, दिन रात मेहनत करती है सीमा पे जाने के लिए, क्योंकि उसको अपने देश से प्रेम है।
आप देख रहे हैं the Jantastoppage. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज देवघर के दौरे पर पहुँचे थे और इस दौरान उन्होंने लगभग 1600 करोड़ रुपए की सौगात झारखंड को दी है। इसके अलावा कई अन्य सौगातें भी दी हैं और यहाँ एयरपोर्ट और नए एम्स का उद्घाटन उन्होंने कहा किया है। इस दौरान मुख्यमंत्री भी उनके साथ मौजूद थे और राज्यपाल भी। इसके अलावा कई गणमान्य भी लोग जो है मौजूद रहे। लेकिन बता दें कि क्या लग रहा है, इससे पहले भी प्रधानमंत्री ने कोविड के दौरान 20 लाख करोड़ रुपए देश की जनता को राहत कोष में दिया था। हालाँकि वह 20 लाख रुपए कहाँ गया, इसका हिसाब कोई नहीं दे पा रहा है। इससे पहले भी बिहार में जब चुनाव हुए थे तो उस दौरान भी पैकेज का खेल चला था और पैकेज के खेल में कई सारे मामले उलट गए थे। हमारे साथ आम आदमी पार्टी की प्रदेश प्रवक्ता है यास्मीन लाल है। क्या लग रहा है मैडम कि जिस तरह से प्रधानमंत्री पैकेज का खेल खेल रहे हैं, इस पैकेज से लग रहा है कि राज्य में डेवलपमेंट होगा या फिर यह पैसे फिर से कोई खा जाएगा और हिसाब जब पूछा जाएगा तब यह जो है लोग कहेंगे कि आप कांग्रेसी हैं तो आम आदमी पार्टी से है।
हाँ, बहुत अच्छा सवाल है और सवाल में ही आपका जवाब छुपा हुआ है, क्योंकि यहाँ पूरे देश में ही ये पैकेज पैकेज का खेल हो रहा है। आपने जैसे खुद कहा कि इससे पहले कोविड के समय में भी पैकेज दिया गया था, वो पैकेज का हिसाब कहाँ है? जनता का क्या हाल हुआ कोरोना के समय, अभी स्थिति जनता की क्या है, खुला हुआ है, किसी से छिपा हुआ नहीं है। दूसरी बात है, आज बहुत अच्छी बात है कि हमारे झारखंड में देवघर में माननीय प्रधानमंत्री जी का आगमन हुआ, मैं स्वागत करती हूँ झारखंड की धरती में उनका। लेकिन फिर वो पैकेज देने की बात किए हैं, एयरपोर्ट का उद्घाटन किए हैं, एम्स का उद्घाटन किए हैं और न जाने क्या-क्या बातें बोली होंगी, वो तो मीडिया वाले हैं, आप लोगों को पता चल ही जाएगा। लेकिन ये पैकेज पैकेज का ही खेल हो रहा है। झारखंड 22 साल का होने जा रहा है, नवंबर में 22 साल का झारखंड हो जाएगा। एक युवा झारखंड, और युवा झारखंड के अपने सपने होते हैं उसके उज्जवल भविष्य को लेकर के, लेकिन झारखंड का सपना कहाँ है? माननीय प्रधानमंत्री से मैं पूछना चाहती हूँ कि बीजेपी के ही कार्यकाल में झारखंड अलग हुआ था बिहार से, और बीजेपी की सरकार ही यहाँ रही है ज़्यादातर दिनों में। बीजेपी के कार्यकाल में ही यहाँ भात भात करते हुए लोग मरे हैं। बीजेपी ही के कार्यकाल में आप पेशेंट रोगी को ले जाने के लिए एंबुलेंस की व्यवस्था नहीं है, साइकिल पे लाद करके और कंधे पे उठा करके लोग लेके जाते हैं अपने रोगियों को, या मृत्यु जिनकी हो जाती है उनको। तो ये पैकेज किस काम का? जब ये पैकेज से जनता का विकास नहीं हो रहा है, इस पैकेज से जनता का उत्थान नहीं हो रहा है, इस पैकेज से स्कूल का कायाकल्प नहीं हो रहा है, इस पैकेज से स्वास्थ्य का विकास नहीं हो रहा है, तो ये पैकेज सिर्फ खेल है इस पैकेज का और कुछ नहीं है। और ये 2024 की तैयारी है।
मैडम, क्या लगता है कि जो पैकेज ठीक है वो चल रहा है, लेकिन एक आप बात कहें कि जो लगभग 22 साल का जो है झारखंड होने जा रहा है, लग रहा है कि युवा जो 22 साल का झारखंड है वो कहीं ना कहीं ज़्यादा विकसित कम हुआ है और बीमार ज़्यादा हो गया है।
हाँ, बेशक झारखंड का युवा, पूरे देश का ही युवा विकसित कम हुआ है, बेरोजगारी ज़्यादा हुई है और बीमार हुआ है। झारखंड के युवाओं को आप देख लीजिए बेरोजगार की क्या स्थिति है, आप मीडिया वाले, आपके पास सारा आंकड़ा होगा किस तरह से झारखंड में बेरोजगारी का दर जो है वो हर दिन बढ़ता जा रहा है। किसी का ना केंद्र सरकार इस पे ध्यान दे रही है और ना राज्य सरकार के कानों में जूं ही रेंग रहा है। कोई सरकार इस पे ध्यान नहीं दे रही है। युवाएँ सड़क पे भटक रहे हैं, बेरोजगारी बढ़ती जा रही है और बेरोजगारी बढ़ने का कारण है जो भी ये जो आपकी समस्या जो है, जो सरकार जिसका समाधान नहीं कर रही है, सबसे बड़ी जिम्मेदारी यही है बेरोजगारी बढ़ने का।
तो सरकार तो मैडम Angnipath yojna लेकर आई है ना, वो कह रही है कि कई लोगों को जो है रोजगार मिलेगा, लाखों लोग इससे जुड़ेंगे, फिर इसके बाद सवाल क्यों कर रहे हैं आप लोग?
हाँ, Angnipath yojna बहुत अच्छी बात है, आप याद दिलाए। Angnipath yojna क्या है? Angnipath yojna मैं ज़्यादा इस पे नहीं जानना चाह रही हूँ। एक एक बच्चा बच्चा अग्निपथ के बारे में जान रहा है। मैं माननीय प्रधानमंत्री, गृह मंत्री और केंद्र के जितने भी मंत्री हैं उनसे हाथ जोड़ के ये निवेदन करना चाहती हूँ कि वे अपने एक एक बेटे को इस Angnipath yojna में ज्वाइन करवाएं। बाकी अगर चार साल के बाद ये Angnipath yojna विकसित होता है, सक्सेसफुल होता है, इसका रिजल्ट बहुत अच्छा आता है, तो जनता जाने के लिए तैयार है इस Angnipath yojna में। क्योंकि सीमा पे जो जाने वाले हैं वो देश को बलिदान देने वाले हैं, देश से प्रेम करने वाले लोग सीमा पे जाते हैं। आप हम जैसे प्रधानमंत्री जैसे लोग सीमा पे नहीं जाते हैं। मैं खुल के बोलती हूँ, क्यों नहीं किसी भी एक सांसद विधायक का लड़का सीमा पे जाने के लिए तैयार है? क्यों नहीं है? आम जनता जो बेरोजगार है, जो गरीब है, जो किसान है, वो दिन रात दौड़ती है, दिन रात मेहनत करती है सीमा पे जाने के लिए, क्योंकि उसको अपने देश से प्रेम है। और ये Angnipath yojna उसके जज्बात से, उसके हौसलों से खिलवाड़ है। Angnipath yojna कुछ नहीं है, सिर्फ खिलवाड़ है। यहाँ की बेरोजगार और देश प्रेमी जनताओं के भविष्य से खिलवाड़ है Angnipath yojna.
मैडम, क्या लग रहा है कि जिस तरह से आम आदमी पद, aamadmiparty का कद लगातार जो है बढ़ रहा है देश भर में, पंजाब आप लोग जीते हैं, दिल्ली में भी लगभग क्लीन स्वीप रहा है आप लोगों का, क्या लगता है कि आने वाला जो लो विधान लोकसभा चुनाव है और विधानसभा के चुनाव है लगभग तेईस और चौबीस में हो जाने हैं, तो लग रहा है कि अरविंद केजरीवाल प्रधानमंत्री पद के लिए एक बड़े चेहरे के तौर पर देखे जा सकते हैं?
देखिए, aamadmiparty का जो विकास है, जो स्थापना है, वो आंदोलन से निकली हुई ये पार्टी है। ये आंदोलन करने पे विश्वास रखती है, ये जनता की समस्याओं को पे उठाने पे विश्वास रखती है। और 2024 में अरविंद केजरीवाल चेहरा होंगे नहीं होंगे, ये हिंदुस्तान की जनता तय करेगी। हमारी पार्टी अपने को चेहरा नहीं बनाती है, अरविंद केजरीवाल खुद नहीं बोलेंगे कि हम प्रधानमंत्री। ये जनता समझेगी, जनता को देश का विकास चाहिए, जनता को अच्छे स्कूल चाहिए, जनता को अच्छे स्वास्थ्य चाहिए, जनता को बेरोजगारी से मुक्ति चाहिए, तो अरविंद केजरीवाल को जनता चेहरा बनाएगी। और हो सकता है कि अरविंद केजरीवाल प्रधानमंत्री बन जाए, ये जनता पे निर्भर है। हम लोग अपने से ये हवा में बात नहीं करेंगे हमारे अरविंद केजरीवाल प्रधानमंत्री बन जाएँगे, जनता पे डिपेंड है।
झा झा झारखंड में आप लोग कितने सीटों पर चुनाव लड़ेंगे?
जनता जो हाँ
क्योंकि झारखंड में अभी तक एक भी सीट आप लोग जीत नहीं पाए, लेकिन पिछली बार आप लोगों ने लगभग इकसठ सीटों पर आपने चुनाव लड़ा है।
देखिए, जन पिछली बार भी हम लोगों ने चुनाव लड़ा, आपको जैसे पता है, और इस बार भी चुनाव हम लोग लड़ेंगे, लेकिन सीट जीतना और विधानसभा में आना, विधायक बनाना, ये जनता का काम है। हमारा काम है ईमानदारी से जनता के मुद्दों को लेके ज़मीन पे खड़े होना, उनके लिए आंदोलन करना। हमारा मकसद सिर्फ जीत, सीट जीतना और सरकार बनाना नहीं है। हमारा मकसद है जनता को अच्छा स्कूल देना। आज आप सरकारी स्कूल देख लीजिए ना, बरसात का मौसम आया है, बच्चियाँ जो हैं वो, वो क्या बोलते हैं उसको, पटरा का जो पुल बना होता है बांस का, उस पे चढ़ के स्कूल जाने को मजबूर हैं। पानी है उनके कमर तक, वो पानी में भीग के स्कूल जाने पर मजबूर हैं। तो ये ऐसा झारखंड का इस तरह से विकास होगा जहां शिक्षा का विकास नहीं होता है, जहां शिक्षित मतलब शिक्षा को ध्यान नहीं दिया जाता है। सबसे बड़ा चीज़ आपके देश के, आपके राज्य के विकास में शिक्षा का महत्व है। आप शिक्षित होंगे तभी आप अपने अधिकार को जानेंगे, तभी आप सही और गलत की पहचान कर पाएंगे। लेकिन आज सबसे बड़ी अफसोस और दुख की बात होती है कि सत्तर साल हो गया देश को आज़ाद हुए, लेकिन हम शिक्षा से आज भी वंचित हैं, हम स्वास्थ्य से आज भी वंचित हैं। हमारी जनता को सही है, आज मेडिकल रिम्स में जाके आप देख लीजिए, आज भी सड़क पे मरीज सोए रहते हैं और उनको ना दवा का व्यवस्था है और ना उनको देखभाल करने की व्यवस्था है। तो ऐसे नहीं होगा ना। हम सर चौबीस में जो विधानसभा चुनाव होगा, हम जनता से कनेक्ट करेंगे, जनता को जागरूक करेंगे, जनता की मुद्दाओं को उठाएँगे और जनता को बताएँगे कि उनके लिए क्या ज़रूरी है और हम aamadmiparty क्या लेके आई है, अरविंद केजरीवाल उनको क्या विकास के मार्ग पे कैसे झारखंड को ले जाएँगे, ये जनता को बताएँगे। जीतना, जीत दिलाना जनता के हाथ में है।
निकाय चुनाव लगभग जो है सात माह बाद है, क्या नगर निगम के चुनाव में इस बार aamadmiparty अपना कैंडिडेट उतारेगी?
हाँ, बेशक हम लोग aamadmiparty अपना नगर निगम चुनाव में अपना कैंडिडेट उतारेंगे और बहुत दमखम से उतारेंगे। और नगर निगम में तो भ्रष्टाचार चरम सीमा पे है। भ्रष्टाचार कहीं ऐसा नहीं है कि हम नगर निगम को, नगर निगम का मतलब होता है नगर का विकास करना, लेकिन किस तरह से विकास है वो आप देख ले रहे हैं। आप लोग हर दिन घूम रहे हैं, कैमरा लेके घूम रहे हैं, आप लोग देख रहे होंगे कि ये राजधानी की सड़कों पे गड्ढा है, पानी भरा है, आए दिन एक्सीडेंट हो रहा है, इस पे किसी का ध्यान नहीं है। नगर निगम चुनाव हम लोग दमखम के साथ लड़ेंगे और मुद्दों पे लड़ेंगे और इंशाअल्लाह बहुत अच्छा रिजल्ट भी करेंगे।
मैडम, महँगाई पर आप लोग जो है लगातार आवाज़ उठाती हैं, शिक्षा पर आवाज़ उठाती हैं, स्वास्थ्य के मुद्दे पर आवाज़ उठाती हैं, खास करके राष्ट्रीय मुद्दे जो भी हैं उन पर देखते हैं आप लोग जो है आवाज़ उठाती हैं। लेकिन जब झारखंड की हम लोग बात करते हैं तो aamadmiparty स्थानीय मुद्दे पर चुप क्यों रहती है? क्या लगता है कि स्थानीय मुद्दे aamadmiparty के लिए चुनाव के, के मुद्दे नहीं हैं?
नहीं, चुनाव का मुद्दा तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है जनता का विकास, जनता का, का स्वास्थ्य का ध्यान रखना, जनता को स्कूल मुहैया कराना, लेकिन स्थानीय नीति भी ज़रूरी है। चुनाव जब आएगा तो ये हम लोग मिल बैठ करके इसके बारे में प्लान बनाएँगे और कैसे स्थानीय नीति को लागू किया जाए। स्थानीय नीति सिर्फ बोल देने से नहीं होता, स्थानीय नीति पे विकास ही मा-, मापदंड है कि झारखंड में के स्थानीय लोगों का कैसे विकास हो, उनके जीवन यापन को कैसे ऊपर उठाया जाए। तो इस पे हम लोग चुनाव से पहले एक बैठक करेंगे और बैठक के बाद हम लोग इस पे रणनीति बनाएँगे, उसके बाद ही हम इसके बारे में आपको विस्तार से बता पाएँगे।
केंद्र सरकार के खिलाफ आप लोग लगातार जो है हल्ला बोलते हैं, लेकिन राज्य सरकार के खिलाफ जो है आप लोग कम कहते हैं। क्यों इतना सॉफ्ट रुख है? क्या कहीं लगता है कि आप लोग भी कुछ सीट उट के चक्कर में हैं?
नहीं, नहीं, एकदम नहीं। इससे तो आप एकदम दूर दूर तक ये सवाल से आप एकदम किनारा कशी कर लीजिए कि हम लोगों का किसी के साथ भी तालमेल नहीं है। हमारा तालमेल, हमारा कांटेक्ट डायरेक्ट जनता से है। हम जनता के मुद्दों पे सवाल उठाते हैं और जनता के मुद्दों पे ही सवाल करते हैं। किसी के लिए हमारा सॉफ्ट कॉर्नर नहीं है कि राज्य सरकार है तो हम सॉफ्ट हैं। क्या राज्य सरकार से हम सॉफ्ट रहेंगे? हाँ, जनता के विकास की बात राज्य सरकार करती, जनता के विकास पे राज्य सरकार बोलती, काम करती, तो जाहिर सी बात है हम उनके साथ कंधा से कंधा मिला के चलते, क्योंकि हम जनता के मुद्दों की बात करते हैं, हम जनता के विकास की बात करते हैं और हमको इसके अलावा किसी तरह का कोई बहस मुबाहसा में नहीं पड़ना है। हम सिर्फ जनता के साथ जाएंगे, जनता से बात करेंगे, जनता के विकास की बात करेंगे। जनता में जो कमी है, जो सरकार उनको नहीं दे रही है, हम अपनी पार्टी के द्वारा उनको बताएंगे कि हमारी सरकार यहाँ झारखंड में बनती है तो हम हम ये ये चीज़ हम लागू करेंगे। जैसे आप दिल्ली में देख लीजिए, बिजली फ्री है, पानी फ्री है, स्वास्थ्य का बेहतर इंतज़ाम है, स्कूल आप देख लीजिए वर्ल्ड क्लास का स्कूल है दिल्ली में। तो हम झूठा मॉडल, जिस तरह से माननीय प्रधानमंत्री गुजरात का झूठा मॉडल ला करके देश को बर्बाद कर रहे हैं, आज हिंदू मुसलमान मस्जिद मंदिर का खेल जो कर रहे हैं, वो चीज़ हम नहीं लाएंगे। हमने दिल्ली में जो विकास का काम किया है, जो दिल्ली में दिल्ली मॉडल बनाया है, उस मॉडल को हम हर राज्य में लेकर के जाएंगे और बाकी जनता जो करेगी उसके फैसले को सर आंखों पे।
मैडम, आखिरी सवाल ले लेते हैं। राज्य भर में इस सरकार पर जो है, हेमंत सोरेन सरकार पर कई आरोप लग रहे हैं, भ्रष्टाचार के आरोप लग रहे हैं, इसके अलावा कानून व्यवस्था पर कई सवाल उठ रहे हैं। लगातार राजधानी रांची में कई मर्डर हो रहे हैं, कई लोगों को दिन दहाड़े मार दिया जा रहा है। क्या लगता है कि सरकार के हाथ से कानून व्यवस्था निकल चुका है?
हाँ, पूरी तरह से सरकार कानून व्यवस्था में फेल है और फेल होने का बहुत सारा वजह है। सरकार खुद भ्रष्टाचार में संलिप्त है, भ्रष्टाचार में सम्मिलित है। आप देख लीजिए ना, माननीय मुख्यमंत्री पे भ्रष्टाचार का आरोप है। अभी कुछ महीना पहले आप लोगों ने देखा, कवर भी किया होगा, पूजा सिंघल, क्या हाल हुआ है बताइए। जिस झारखंड में खाने के लिए नहीं है, मैं पहले भी बताई, भूख से भात भात करते जिस झारखंड की जनता मर जा रही है, उस झारखंड के आईएएस अफसर के पास से इतना भंडार निकलता है नोटों का। मुख्यमंत्री संलिप्त है कोयला घोटाले में, मुख्यमंत्री संलिप्त है बालू में, कहाँ है? तो झारखंड का विकास ऐसे नहीं होगा। झारखंड का विकास झारखंड की जनता का जब तक विकास नहीं होगा, नहीं होगा। ये लोग खेल हो रहा है, ये भ्रष्टाचार का खेल हो रहा है। अभी देखिए महाराष्ट्र में क्या हुआ, हो सकता है आपके झारखंड में भी आने वाले दिन में वही नज़ारा देखने को मिले, क्योंकि जिस तरह से घंटे एक एक घंटे गृह मंत्री के साथ माननीय मुख्यमंत्री बंद कमरे में मीटिंग करते हैं। झारखंड का की पूरी सरकार एक इनके साथ जो गठबंधन में है कांग्रेस, कांग्रेस ने तो देश को बर्बाद कर दिया। आज कांग्रेस की वजह से है जो बीजेपी सत्ता पे आई है और बीजेपी इस तरह का खेल कर रही है। आप देखिए ना, अभी 10 जून को क्या हुआ, 10 जून को क्या हुआ, किस तरह से आम जनता पे गोली चलाएगा, एक भी मुजरिम आज नहीं पकड़ाया है, सबका फुटेज है, फोटो पूरा क्लियर है। आप मीडिया वाले, आप लोग फील्ड में होंगे, मैं तो उस वक्त फील्ड में नहीं थी।
पूरा जो तस्वीर है वो साफ है, किसने क्या किया, किसने क्या नहीं किया, लेकिन एक भी कुछ नहीं हो रहा है, किसी के कान में जूं नहीं रेंग रहा है। तो ये झारखंड के मुख्यमंत्री जो हैं पूरी तरह से भ्रष्टाचार में लिप्त है और जब तक भ्रष्टाचार का बोलबाला ख़त्म नहीं होगा देश से और झारखंड राज्य से, विकास नहीं होगा, ना देश का विकास होगा ना राज्य का विकास होगा।